नेक्रोटिक सेल के न्यूक्लियस में हमें तीन टाइप के पैटर्न दिख सकते हैं, PYKNOSIS, KARYORRHEXIS and KARYOLYSIS. This is microscopic view of normal nucleus. अगर हम PYKNOSIS की बात करें, PYKNOSIS में श्रिंकेज ऑफ न्यूक्लियस हो जाता है। न्यूक्लियस एक डॉट की तरह दिखता है, इसलिए हम इसको इंक डॉट न्यूक्लियस भी बोलते हैं। Next is KARYORRHEXIS. KARYORRHEXIS is breakdown of nucleus into fragments. So here you can see in this image, यहाँ पर न्यूक्लियस बहुत सारे फ्रैगमेंट्स में टूट चुका है। This is KARYORRHEXIS. Last is KARYOLYSIS. KARYOLYSIS में न्यूक्लियस का कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है, न्यूक्लियस पाउडर फॉर्म में टूट जाता है। देखिए यहाँ पर आपको न्यूक्लियस का कोई भी पार्ट विजिबल नहीं होगा, बिकॉज सेल में न्यूक्लियस विजिबल नहीं होता है, तो इसको हम घोस्ट न्यूक्लियाई भी बोलते हैं।